तो बेसिकली class 10th की इस नेक्स्ट वीडियो में जो कि coordinate geometry से रिलेटेड है, इस वीडियो में हम सबसे पहला फार्मूला करेंगे जो कि कौन सा फार्मूला है, distance formula. तो बेसिकली ये हमारे पास जो चैप्टर है ये सारा का सारा एक्स वाई प्लेन में जो पॉइंट प्रेजेंट होते हैं उसके ऊपर है। तो कोऑर्डिनेट जो है हमारे पास, कार्टेशियन कोऑर्डिनेट जो हैं उनके अंदर दिए हुए पॉइंट्स के बारे में पढ़ेंगे। तो सपोज़ करो ये मेरे पास एक एक्स वाई प्लेन है, इस एक्स वाई प्लेन के ऊपर ना दो पॉइंट दे रखे हैं, एक ए पॉइंट है एक बी पॉइंट है। जो ए पॉइंट है उसके कोऑर्डिनेट है मेरे पास एक्स वन वाई वन और जो बी पॉइंट है उसके कोऑर्डिनेट है मेरे पास एक्स टू वाई टू। तो बेसिकली मुझे डिस्टेंस कौन सा मेजर करना है, मुझे एक्चुअली में ए बी मेजर करना है, ठीक है। तो इसको मेजर करने के लिए मैं क्या कर रहा हूँ, मैं ए पॉइंट से ना ए एल ड्रॉ कर रहा हूँ परपेंडिकुलर एक्स एक्सिस पे और बी एम ड्रॉ कर रहा हूँ परपेंडिकुलर किस पे, एक्स एक्सिस पे। तो कोऑर्डिनेट मार्क कर देता हूँ। तो बेसिकली एल एम हो गया, ओ हो गया, एक्स वाई प्लेन है मेरे पास। तो यहाँ से मेरे पास क्या चीज़ आती है, जो ओ एल है वो किसके इक्वल है, एक्स वन के। जो मेरे पास ओ एम है वो किसके इक्वल है, एक्स टू के। जो मेरे पास बी एम है वो किसके इक्वल है, वाई टू के। और जो मेरे पास ए एल है वो किसके इक्वल है, वाई वन के। तो इसको मैं ज्वाइन कर देता हूँ। तो ए से मैंने क्या किया, परपेंडिकुलर ड्रॉ किया बी एम पे और उस पॉइंट को मैंने नाम दिया एन। तो ये बात का ध्यान रखना, जो ए एन है वो एल एम के इक्वल है और ए एन जो है वो हमारे पास किसके इक्वल होगा, यानी कि एल एम किसके इक्वल होगा हमारे पास, X two minus X one. तो एक्स एक्सिस पे जो एम की पोजीशन है उसमें से मैं माइनस करूँगा, जो एक्स एक्सिस पे किसकी पोजीशन है, एल की पोजीशन है। वहीं पर जो बी एन है मेरे पास वो बी एम में से मैं किसको माइनस कर रहा हूँ, एन एम को। और अगर मैं बी एम की बात करूं तो बी एम जो है वो मेरे पास क्या है, वाई टू, और जो मेरे पास ए एल था वो कितना था, वाई वन। बी एम में से माइनस कर रहा हूँ ना एन एम को। अब मुझे ये पता है कि जो एन एम है, ठीक है, और ए एल जो है वो आपस में इक्वल होंगे। अब ए एल वाई वन है मेरे पास और जो बी एम है वाई टू है, तो ठीक है, फिर हमारे पास जो बी एन की वैल्यू हो जाएगी वो क्या हो जाएगी, Y two minus Y one. अब मेरे पास नहीं ये ट्रायंगल बन रही है, कौन सी ट्रायंगल बन रही है, ट्रायंगल ए एन बी। अब ध्यान से देखो कौन सी, ये वाली ट्रायंगल जिसको मैंने पिंक मार्क किया है, ए एन बी एक राइट एंगल ट्रायंगल बन रही है। और क्योंकि ये राइट एंगल ट्रायंगल है तो मैं इसमें क्या अप्लाई कर सकता हूँ, मैं इसमें पाइथागोरस अप्लाई कर सकता हूँ ना। तो बेसिकली क्योंकि triangle A N B right angle triangle है, अगर मैं इसमें पाइथागोरस यूज़ करूँगा तो मुझे क्या मिलेगा, जो हाइपोटेन्यूज का स्क्वायर है that is perpendicular का स्क्वायर प्लस बेस का square. So A B square is equal to A N square plus B N square. अब मैंने ए एन और बी एन की वैल्यूज़ निकाल दी थी, तो ए बी स्क्वायर किसके इक्वल हो जाएगा, ए एन की वैल्यू है X two minus X one, X two minus X one का whole square plus B N की वैल्यू थी मेरे पास Y two minus Y one, यानी कि बी एन क्या लिख दूंगा मैं यहाँ पे, Y two minus Y one का होल स्क्वायर। अब मैं ए बी के ऊपर से स्क्वायर हटाऊंगा तो दूसरी वाली साइड रूट आ जाएगा और मेरे पास क्या हो जाएगा, X two minus X one का whole square plus Y two minus Y one का whole square. तो इसके साथ ना मेरे पास ये फार्मूला आ गया जिसको हम लोग DISTANCE Formula बोलते हैं। क्या हो अगर हमारा पॉइंट ए जो है वो ओरिजिन पे हो, हमारी लाइन जो है वो ओरिजिन से स्टार्ट हो रही हो, तो ऑब्वियस ही बात है जो भी ओरिजिन पे पॉइंट है उसके कोऑर्डिनेट में क्या लूँगा, एक्स में भी उसकी पोजीशन ज़ीरो होगी और वाई में भी उसकी पोजीशन ज़ीरो होगी। अगर ऐसी कंडीशन आएगी ना तो देखो मैं कोऑर्डिनेट मार्क करता हूँ, तो मेरे पास बेसिकली पॉइंट पी था वो एक्स वाई पोजीशन पे है और ओ जो है ओरिजिन है, और ओरिजिन जो होता है वो एक्स एक्सिस में भी ज़ीरो पोजीशन होती है, वाई एक्सिस में भी ज़ीरो पोजीशन होती है हमारे पास। अब मैं यहाँ से क्या मार्क कर रहा हूँ, जो मेरा DISTANCE Formula है ना उसमें ये वैल्यूज़ पुट करूँगा। अब ध्यान रखना जो एक्स वन है वो ज़ीरो है, जो एक्स टू है वो एक्स है, वहीं पर जो मेरे पास वाई वन है वो ज़ीरो है और जो वाई टू है वो क्या है, वाई है। अब मैं इन वैल्यूज़ को पुट करूँगा किस में, हमारे DISTANCE Formula में, और जैसे ही इन वैल्यूज़ को मैं DISTANCE Formula में पुट करूँगा ना, हमारे पास जो होगा हमारा ओपी का डिस्टेंस आ जाएगा, that is root x square plus y square. तो अब इस फॉर्मूले को हम लोग क्वेश्चंस में यूज़ करेंगे कुछ, तो खुद ही जो होगा ना हम लोगों को यूज़ करना आ जाएगा। नेक्स्ट जो पॉइंट है ना मेरे पास वो क्या है, collinear पॉइंट कैसे हम निकालते हैं कि कोई तीन पॉइंट हमें गिवन है, क्या ये collinear है। तो सपोज़ करो इसको एग्जांपल से करते हैं ना, सपोज़ करो हमारे पास ए बी और सी तीन पॉइंट हैं, तीनों के कोऑर्डिनेट्स मुझे दे रखे हैं, तो ठीक है सबसे पहले मैं DISTANCE Formula यूज़ करके ए बी की वैल्यू निकालूंगा, फिर मैं उसके बाद AC की, फिर मैं इसके बाद ना BC की वैल्यू निकालूंगा। तो ए बी की अगर वैल्यू निकालूंगा वो क्या हो जाएगा, माइनस टू माइनस वन का whole square plus seven minus one का होल स्क्वायर। ठीक है, अगर मैं इसको सॉल्व करूंगा फर्दर तो मेरे पास माइनस थ्री का स्क्वायर प्लस सिक्स का स्क्वायर, ये मेरे पास कितना आ जाएगा nine plus thirty six that is root forty five, और ये हो जाएगा मेरे पास थ्री रूट फाइव यूनिट्स। तो ए बी की वैल्यू आ जाएगी ये। अब अगर हम BC के बारे में बात करें तो बेसिकली BC में कैसे निकालूंगा, हमारे पास three plus two plus minus three minus seven का होल स्क्वायर हो जाएगा। अब एक बात का ध्यान रखना, अगर मैं BC निकाल रहा हूँ तो BC में मैं क्या कर रहा हूँ, देखो मैं सी की पोजीशन, जो सी की एक्स की पोजीशन है जो कि क्या थी, थ्री थी ना, उसमें से मैं माइनस कर रहा था माइनस टू को, तो माइनस माइनस प्लस हो गए। वहीं पर जो सी की वाई में पोजीशन थी यानी कि माइनस थ्री, उसमें से मैं माइनस कर रहा हूँ सेवन को, तो माइनस थ्री और माइनस सेवन का होल स्क्वायर हो गया। तो बेसिकली हमारे पास थ्री प्लस टू तो फाइव होता है, माइनस थ्री और माइनस सेवन टेन हो जाएगा, ट्वेंटी फाइव प्लस हंड्रेड आ जाएगा, और ये मेरे पास कितना हो जाएगा वन ट्वेंटी फाइव, जो कि क्या आ जाएगा मेरे पास five root five units. Next हम निकालते हैं AC. अब ये ध्यान रखना, अगर हमारे पास ए बी और AC का सम BC के बराबर आ गया तो ये collinear पॉइंट होंगे। तो AC में भी मैंने DISTANCE Formula लगाया। अब मुझे AC निकालना है तो मैं क्या कर रहा हूँ, सी में से माइनस कर रहा हूँ, सी के एक्स की पोजीशन में से माइनस कर रहा हूँ ए के एक्स कोऑर्डिनेट को ना, तो हमारे पास थ्री माइनस वन का होल स्क्वायर हो जाएगा। वहीं पर मैं सी की जो पोजीशन थी वाई में, क्या पोजीशन थी, माइनस थ्री थी ना, माइनस थ्री में से मैं ए की जो वाई की पोजीशन थी यानी कि वन, उसको माइनस कर रहा हूँ तो माइनस थ्री और माइनस वन का होल स्क्वायर हो जाएगा। तो ये बेसिकली मेरे पास क्या हो जाएगा, टू का स्क्वायर प्लस माइनस फोर का होल स्क्वायर।
तो रूट ट्वेंटी और ये टू रूट फाइव आ जाएगा। अगर मैं ए बी और AC को ऐड करूँ तो ए बी और AC को ऐड करने पे ना मेरे पास क्या आ रहा है, three root five plus two root five. अगर मैं इसमें से रूट फाइव कॉमन ले लूँगा तो ये मेरे पास क्या आ जाएगा, फाइव रूट फाइव यूनिट्स। तो एक्चुअली में A B plus A C जो है वो किसके इक्वल आ रहे हैं, BC के इक्वल आ रहे हैं। तो इससे ये प्रूव हो जाता है ये सारे के सारे जो पॉइंट थे वो collinear थे, वो सेम straight line पे एग्जिस्ट करते हैं। तो जो हमारे पास 7.1 है उसमें इसी फॉर्मूले के ऊपर और इन्हीं कॉन्सेप्ट के ऊपर क्वेश्चंस हैं जिनको हम लोग नेक्स्ट वीडियो में सॉल्व करेंगे।